यह रेडिमेट पैंट है जिसको हम लूज करेंगे इसके लिए हम सारी स्लाइट खोल लेंगे और यह कपड़ा है सबसे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब निके तो सब्सक्राइब वो बेल आइकन को जरूर प्रस करेंगा यह हमने पैंट खोल दी है यहां पर और यहां पर हम आसन में और नीचे दोनों कपड़ा लगाएंगे तो हमने नाप ले लिए है दो लेयर हमने काटी है और उसको फोल करेंगे ऐसे एक एक इंच का साइड साइड में माल जन ले करके और इसे कट करेंगे तो हमारे चार लेयर निकलेंगी चार कपड़े निकले लिया है, सबसे पहले हम 20 कपड़े को लगाएंगे, हम इसमें ज्यादा लूजिंग करना चाते हैं, इसलिए हम एक म्यानी भी लगा रहे हैं, जिसको हम ट्रैंगल में कपड़ा करके, फिर हमने काटा है, अब दोनों कपड़ों को बराबर तह करके, इसको 20 से फोल्ड करेंगे और यह जो एक्स्ट्रा कपड़ा ट्रैंगल की तरह निकल के आ रहे है तिकोना, इसे हम काट देंगे, यह हमारी म्यानी बन के तयार हो जाएगी, यह देखें, बन के तयार हो गए, सबसे पहले हम 20 के कपड़े को जोड़ेंगे, फिर आसन के कपड़े को जोड़ेंगे, फि तो सीधे इससे को लेकर के PANTS में जोड़ेंगे अच्छे से सिलाई कर लेंगे और मजबूती के लिए हम इसपे दो सिलाई कर लेंगे एक तक फोल कर लेंगे यह हमने सिलाई लगा लिया ऐसे में हम चारो कपड़े में सिलाई लगा लेंगे यह चार लेयर बन गई है हमारे कपड़े की जो एक्स्ट्रा थी एक्स्ट्रा हो गई अब हम अब हम आसन के कपड़े को जोड़ेंगे आसन के कपड़े को जोड़ने से पहले हम चारो कपड़ों को बराबर से बिच्छा लेंगे औ और आसन के नाप के हिसाब से इसे काट देंगे अगर आप म्यानी ने लगाना चाहते हैं तो हमने साइड से नहीं काटा है सामने से नहीं काटा है यह पहले हम आसन के कपड़े को काट लेते हैं थोड़ा एक्स्ट्रा लेकर के यह एक्स्ट्रा लेकर काट लेंगे अगर आपक लेकिन मुझे म्यानी लगानी तो हम दूसरी तरब से नहीं काटेंगे, यह हमारा मार्जन हो गया, अब हम इसको बड़ी सफाई से गोल घुमाते हुए लगाएंगे, और इस पर डबल बख्या भी करेंगे, जिससे मजबूती आ जाएगी, यह देखे हम कितने आराम से फोल करते हुए गोल घुमा रहे हैं और लगाएंगे, याद रख लेगे, इसमें डबल बख्या जरूर कर लेजेगा, वरना मजबूती ने आएगी, बहुत जल्दी फट जाएगा, यह हमारा लग जया है, ऐसे हम चारो आसन में, आसन के जो चार लेयर हैं, उनने सम्मे पूर दी है, अब हम इसको काट देंगे, जो एक्स्ट्रा ट्रैंगल तुकोना तुकोना से निकल के आ रहा है, इसको काट देंगे, अब हम दोनो पैरो को मतब मियानी से होते हुए अच्छे सा सिल लेंगे, यह देखे, यहाँ पे जो एक्स्ट्रा कपड़ा है, उस पे जह दालते हुए हम एक मार्क कर लेंगे जिससे हमको सिलाई करने में आसान हो जाएगा जहां पहले से सिलाई है वहां से सिलाई स्टार्ट करेगा थोड़ा सा बाहर लेते हुए आप लियाएगा बाहर तक की तरफ तो हमारी लूजिंग बहुत अच्छी होगी और पटा भी नीच जालेगा यह हम कपड़ा से कपड़ा मिलाते हुए सिलते जा रहे हैं अच्छे से पिसलेगा मैं आज कमयानी की जहां जोड है वहां पे सारे जोड आएं जिससे सफाई बहुत अच्छी आएगी यह देखे हमने सिल लिया है अब यह जो एक्स्ट्रा कपड़ा नीचे से दि कर देख रहा है उसकी हम कटिंग कर देंगे अगर आपके में निकला है तो कटिंग कर दीजे और नहीं निकला तो फिर मत कटिए इसका हलका सा कटिंग कर देंगे तो शेप बहुत अच्छा हैगा उपर तक नहीं काटेंगे क्योंकि हम सिलाई बाहर को ले गए थे यहाँ पे सिलाई से सिलाई स्टार्ट करके हुए बाहर को सिलाई लाए थे इसलिए थोड़ा सा काटना पड़ रहा है अब जब इसे पहनेंगे तो बिल्कुल भी नहीं पता चलेगा कि इसमें हमने कपड़ा एक्स्टा जोड रखा है यह देखे हमारा पूरा बन के तयार होगा है जी कुछ इस तरह होगा हमारी लगवग साथ इंच की लूजिंग आ गई है और थाइस पे भी अच्छी खासी लूजिंग आ गई है यह देखे धाई इंच की है और दोनों तरफ में लाखे लगवग पांच इंच की है लूजिंग है अगर हमें आपे म्यानी नहीं लगाते तो देखे ऐसा राउंड काट देते और सीधे सिल देते लेकिन मुझे म्यानी लगानी थी इसलिए हमने उधर से काटा नहीं था अब देखे यह हमारी पैंट बनके तयार हो गई है जो बहुत ही ज़्यादा लूज और कमफर्ट अब लगेगी अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया है तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा चैनल पर नए वीडियो देखने के लिए